परियावरन को बचाना है तो व्रिक्षारूपन बहुत जरूरी है जी हाँ प्रित्वी के सनरक्षन और परियावरन को अगर बचाना है तो आज के इस परिवेश में व्रिक्षारूपन करना बहुत जरूरी हो गया है शिव शिष्य से हिर्द्यानंद फाउंडेशन द्वारा दीदी नीलम के 66 जनल दिवस पर पौधार उपन का कारिक्रम हुआ इस दौरान दीदी वा भाईया ने कुलहडिया में 111 पौधे लगाएं मौके पर विरेंदर सिंग वा उपस्तित लोगों ने सिव घुरुप भजन गा कर पौधो लगाए और उसके देख रेक करने की अपील भी खीब फाउंडेशन की सदश्यों ने बताया कि पौधार उपन कारिक्रम एक मुहीम की तरह चलाया जाएगा जिससे प्रिथवी फिर से हरी भरी हो सके सांथी यह भी कहा कि जिन्दा रहने और सांस लेने के लिए जितनी जरूरत है उतनी नहीं तो हर वैक्ति कम से कम एक पौधा तो जरूर लगा ही सकता है जिससे की स्रिष्टी बत सके मौके पर अमर सिंग ने बताया कि 21-27 जुलाई तक पूरे छेतर में वरिक्षा रूपन कारिक्रम चलाया जा रहा है इस दोरान तीन हजार छाएदार वफल वाले पौधे लगाए जाएंगे मौके पर अमर शिंग, आसा देवी, सांती देवी, भोला कुमार, इश्वर देयाल, प्रहलाद जी, असुक कुमार, शंकर, सुधर्शन, विजय, विरेंद्र, जैमंगल आदी उपस्तित थे सभी ने वरिक्षा रूपन कर समाज को प्रेडित करने का कारे किया गाउं में विर्षा रूपन का कारे करम किया जा रहा है, इसी तरह हमारे भोजपुर के चौदफ प्रक्षण में विर्षा रूपन का कारे करम होंगे, और 21 जुलाई से 27 जुलाई तक दीदी निलमान जी के जनम दिन के आउसर पर हमारे साहब श्री हरेद्रण जी शिवसी से परिवार के जो गोसक हुए यह भगवान शिव को अपना गुरु बना कर देखे उन्होंने ही कहा कि देदी के जनम दिन के आउसर पर आप एक एक विरिक्ष लगाएं तमाम शिवसी आम लोगों से क्या प लेता है और आज पानी के बोतल जैसे हम लोग लेके घुम रहे हैं आने वाले समय में ऐसा नहीं हो कि अगले पीड़ी के लोग आउक्सीजन का बोतल लेके इसलिए मैं सभी लोग से आग्रह करूंगा कि आप लोग एक पेड़ अवस्ते लगाएं यह मुहीं में आपकी कब जल के लिए अभी हम लोग सोचे हैं कि जो बारिस का पानी है उसके थोड़ा बहुत हम लोग गड़े बनाएंगे उसको सींचेंगे यह जो बेकार पड़े तलाब हैं उनको हम लोग सफाई करें यह आपका शुब नाभ शेसित ब्रेंदर कुमार चांदी